हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Priyanka Learning Classes में। सारे कंपटीशन एग्जाम के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे जो भी क्वेश्चन बनेगा उसे हम लोग इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं नई शिक्षा नीति के आधारित क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय एचआरडी का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो रमेश पोखरियाल निशंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने साल बाद भारत में एक नई शिक्षा नीति न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू की जा रही है? जो चौंतीस वर्ष के बाद लागू की जा रही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ छियासी में जो नई शिक्षा नीति लागू की गई थी उसमें बदलाव कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बिरानवे में किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में अब तक कितनी बार शिक्षा नीति आ चुकी है? तो तीन बार आ चुकी है, उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ छियासी में और 2020 में। उन्नीस सौ अड़सठ में इंदिरा गांधी जी का सरकार था और उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी का सरकार था और 2020 में नरेंद्र मोदी के समय आया था। नेक्स्ट है, किसकी अध्यक्षता में विशेषज्ञों ने एक नई शिक्षा नीति 2020 का मसौदा तैयार किया था? तो के कस्तूरी रंगन समिति ने किया था। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति NEP में किस क्लास तक मातृभाषा स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई की बात की गई है? तो पांचवीं कक्षा तक की गई है। शिक्षा एजुकेशन शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? तो लैटिन शब्द से हुई है। नेक्स्ट है, किस वर्ष राष्ट्रीय साक्षरता मिशन नेशनल लिटरेसी मिशन की शुरुआत हुई है? तो उन्नीस सौ अट्ठासी को हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छियासी में जो शिक्षा नीति लागू की गई थी उसमें बदलाव कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बिरानवे में किया गया था। उन्नीस सौ छियासी में कुछ बदलाव किया गया था उसी शिक्षा नीति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस साल तक उच्च शिक्षा में 50 प्रतिशत G E R gross enrolment ratio पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो 2035 तक रखा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं स्कूली पाठ्यक्रम के टेन प्लस टू पैटर्न की जगह अब कौन सा पैटर्न होगा? तो five plus three plus three plus four का। फाइव में तीन से आठ वर्ष के बच्चे होंगे और तीन में आठ से ग्यारह वर्ष के बच्चे और तीन में ग्यारह से चौदह वर्ष के बच्चे और चार में चौदह से अठारह वर्ष के बच्चे। तीन से आठ में बच्चे एक दो क्लास के होंगे प्री प्राइमरी क्लासेस और आठ से दस वर्ष के बच्चे में थ्री फोर फाइव क्लास के बच्चे होंगे और ग्यारह से चौदह वर्ष के बच्चे में सिक्स सेवन एट क्लास के बच्चे होंगे और चौदह से अठारह में नाइन से लेकर ट्वेल्व तक की क्लास होंगी। और सभी बच्चे थ्री, फाइव और एट में एग्ज़ाम देंगे। बाकी इंटर का एग्ज़ाम है वो सब चलते रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस साल तक स्कूली शिक्षा में 100 प्रतिशत G I R gross enrolment ratio के साथ माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल लक्ष्य रखा गया है? तो 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति का लक्ष्य किस वर्ष तक 13 से 18 वर्ष आयु के प्रत्येक बच्चे को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है? तो 2030 तक है। नेक्स्ट है, जीडीपी का कितना प्रतिशत शिक्षा में लगाने का लक्ष्य रखा गया है? जो छः प्रतिशत रखा गया है। वर्तमान में चार दशमलव चार तीन प्रतिशत है। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति में किस कोर्स को खत्म कर दिया गया है? तो एमफिल को खत्म कर दिया गया है। नेक्स्ट है, नई नीति के अनुसार अब पीएचडी करने के लिए क्या अनिवार्य कर दिया गया है? तो चार साल की स्नातक डिग्री अनिवार्य कर दिया गया है। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति के अनुसार अब स्नातक कितने वर्ष का कर दिया गया है? तो तीन से चार वर्ष के लिए कर दिया गया है। तीन वर्ष उसके लिए जो नौकरी पेशा, जो ग्रेजुएशन कर नौकरी करना, नौकरी पेशा में आना चाहते हैं, चार वर्ष उनके लिए जो पीएचडी करना चाहते हैं। और एक साल की पढ़ाई का भी सर्टिफिकेट मिले जाएगा, ताकि पढ़ाई को लोचशीलता बनाया गया है। और एक साल की पढ़ाई करने पर सर्टिफिकेट दिया जाएगा और दो साल पर डिप्लोमा का सर्टिफिकेट दिया जाएगा और चार साल पर डिग्री कोर्स की सर्टिफिकेट मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्लास से वोकेशनल कोर्स शुरू किए जाएंगे? तो सिक्स क्लास से किए जाएंगे। नेक्स्ट है, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन का क्या अर्थ है, क्या कार्य है? तो इसका हो जाएगा शोध को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है, नई शिक्षा नीति से, नीति में किस वर्ष तक स्कूली शिक्षा में 100 प्रतिशत नामांकन का लक्ष्य रखा गया है? तो 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट है, NEP में बहुभाषा की बढ़ा बढ़ावा देने के लिए किस भाषा को शामिल नहीं किया गया है? तो मगही को शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NEP में हंड्रेड परसेंट युवा और प्रौढ़ शिक्षा का लक्ष्य कौन सा साल है? तो 2030 तक रखा गया है। नेक्स्ट है, परख नाम के नामक ऐप राष्ट्र नए राष्ट्रीय आकलन केंद्र की स्थापना किसके लिए की गई है? तो छात्रों की प्रगति मूल्यांकन के लिए की गई है। नेक्स्ट है, त्रिभाषा फार्मूला सभी राज्यों को मानना जरूरी नहीं, इनमें से कौन सी भाषा रखा गया है? तो उर्दू को रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट क्या है? तो उच्च शिक्षण संस्थानों से प्राप्त अंक या क्रेडिट को डिजिटल सुरक्षा। नेक्स्ट है, अध्यापक के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्ष तक अनिवार्य कर दिया गया है, तो 2035 तक कर दिया गया है। नेक्स्ट है, स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा तैयार किया जाएगा, किया तो एनसीईआरटी के तहत किया जाएगा। एनसीईआरटी की फुल फॉर्म है National Council of Educational Research and Training. Next है, शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय प्रोफेशनल मानक एनपीएसटी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा किस वर्ष तक विकसित किया जाएगा? तो 2022 तक किया जाएगा। नेक्स्ट है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किस के सुझाव पर शुरू किया गया? तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत किया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में पहली बार किस शिक्षक की, किस शिक्षा की बात की? तो कंप्यूटर शिक्षा की बात की गई थी। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत की पहली शिक्षा नीति किसकी सिफारिश पर आधारित थी? तो कोठारी कमीशन पर आधारित थी उन्नीस सौ अड़सठ में, और इसके अध्यक्ष थे दौलत सिंह कोठारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आज़ादी के बाद प्रस्तुत की गई कौन सी क्रम की शिक्षा नीति है? तो यह तीसरी है। नेक्स्ट है, डॉक्टर के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लिए समिति का गठन कब किया गया था? तो 2017 में किया गया था। नेक्स्ट है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी कब प्राप्त हुई थी? तो 29 जुलाई 2020 को प्राप्त हुई थी। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के व्यू से। आप वीडियो को एक दो बार अच्छे से सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और एग्जाम में आपका मार्क्स आ जाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.